अद्विक को ब्लड कैंसर है। उसके माँ बाप उसके इलाज कराने में असमर्थ हैं। इन्हें आपकी एक छोटी सी मदद की ज़रूरत है। डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर जाएँ और अद्विक की उम्मीद बने।
कूटनीतिक मोर्चे पर अमेरिका और चीन के बीच शुरू हुई अदावत जारी है। पहले की ट्रंप प्रशासन के दौर में होने वाली मुखर बयानबाजी भले ही फिलहाल बंद हो, लेकिन जो बाइडेन ड्रैगन को संकेत दे चुके हैं कि वर्चस्व की लड़ाई में उनका देश ही सबसे आगे है। बीजिंग को काबू में रखने की कवायद के तहत अभी G-7 की बैठक में वॉशिंगटन की ओर से आए प्रपोजल पर भारत ने विचार करने की बात कही है। दरअसल अमेरिका की ओर से Global Infrastructure Project यानी BBB के बारे में प्रपोजल आया है, जिस पर भारत जल्द ही कोई फैसला ले सकता है। राष्ट्रपति बाइडेन ने ही इस बिल्ड बैक बेटर प्लान का प्रस्ताव दिया था, जिसे चीन के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट को काउंटर करने के लिए ये लाया गया है। अगर G-7 देश इस दिशा में आगे बढ़ते हैं तो एशिया से यूरोप तक दखल देने का सपना देख रहे चीन को इससे तगड़ा झटका लग सकता है। Global Infrastructure Project यानी BBB परियोजना का नेतृत्व दुनिया के सभी बड़े लोकतांत्रिक देश करेंगे, जो इसमें तकनीकी और आर्थिक मदद भी करेंगे। इस पर कुल 40 ट्रिलियन US डॉलर की लागत आने का अनुमान है। हालांकि ये प्रोजेक्ट उन देशों पर फोकस करेगा जो कोरोना संकट में बुरी तरीके से प्रभावित हुए हैं, यानी किसी अन्य वजह से कर्जे में हैं। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट की वजह से परियोजना के दायरे में आने वाले देशों में रोजगार के लाखों नए मौके पैदा होंगे। वहीं भारत का कहना है कि इस परियोजना का वो अध्ययन कर रहा है और वो भी इससे जल्द जुड़ सकता है। मीडिया से बात करते हुए विदेश मंत्रालय के अधिकारी पी हरीश ने कहा कि बिल्ड बैक बेटर को लेकर यदि आप सवाल पूछ रहे हैं तो मैं यही कह सकता हूं कि भारत अपनी एजेंसियों के जरिए इसका प्रभाव आकलन कराएगा और इसके बाद इससे जुड़ सकता है।
आ, मैं ये कह सकता हूं कि प्रधानमंत्री जी ने ये एम्फसाइज किया है कि डेमोक्रेसीज को डेमोन्स्ट्रेट करना चाहिए कि प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन के स्फीयर में हम डिलीवर कर सकते हैं, देश के अंदर ही नहीं लेकिन दूसरे देशों में भी प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन के आ, हम दिखा सकते हैं कि हम प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं अच्छी तरीके अच्छी तरीके से। और इस विषय पर प्रधानमंत्री जी ने हमारा भारत का एक्सपीरियंस को रिफर किया है, जो नेबरिंग कंट्रीज में है और जो अफ्रीका के देशों में है और जो हमारे डेवलपमेंट पार्टनरशिप फ्रेमवर्क के दायरे में आता है। The Prime Minister also indicated that India stands ready to do more, uh, in this regard, keeping in view the ethos of transparency and inclusion. On the specifics of the, uh, B3W proposal, uh, put forth, uh, um, uh, that was referred to by some of the questions, I can confirm that the relevant agencies of the Government of India, uh, would, uh, study them and would engage with them as appropriate, uh, uh, at a later stage.
Thank you, sir. Uh, let me take the last question. Um, uh, Maha from CNN News 18 uh, asks, did G-7 plus guest countries discuss pushing uh, for a fresh probe into the origin of the coronavirus, and what was India's stand on this?
Uh, Maha, I can say that the leaders of the G7 and guest countries had uh, a very uh, intense and detailed discussion.
चीन के बेल्ट एंड रोड प्रोजेक्ट की उन देशों की ओर से भी आलोचना शुरू हो गई है जो इसका हिस्सा हैं। संबंधित देशों पर लगातार बढ़ रहे कर्ज और स्थानीय स्तर पर लोगों को रोजगार न मिलने को लेकर इसकी आलोचनाएं हो रही हैं और भारत इसका शुरू से ही विरोधी रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, भारत तक।